Hello Friends, Welcome to Learn for Knowledge इस वीडियो में मैं आप लोग को WB SCDCL ने जो अभी रिलेसेंटली एक आप लोग को रिक्रूट्मेंट छोड़ा है तो उसी का Office Executive Recruitment तो वही मैं आप लोग को बताऊंगा Form Club कैसे करना है and previous year question पूरा analysis दूँगा और मेरो चोटा भाई जो अभी जॉब करता है आप लोग का इसलमपूर जो दिनाजपूर में इसलमपूर है उसमें आप लोग का recruited है वहाँ पे Office Executive के post में recruited है इसके पहले जो एक्जाम हुआ था इसके पहले की recruitment में उसका selection हुआ था तो उसने कैसे preparation के and previous year question के कैसे करके आप लोग को पढ़ना है कैसे करके कौंसे sections को ज्यादा focus करना है वही से अब मैं आप लोग को यहाँ पर discussion करूँगा चलि friends start करते हैं सबसे पहले friends from film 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 के आप लोग का जो recruitment छोड़ा है recruitment वे पूरा total vacancies है यहाँ पर friends के application आप लोग को बता गया फिल फीस वह 300 है बड़ यह 300 नहीं है friends जब आप लोग को form flip करोगे तब आप लोग का चालान एक कटके आएगा चालान आपको कटके आएगा आप लोग काटने के बाद आप लोग को एक सीरेल नंबर देगा वही सीरेल नंबर से आप लोग जब 48 आवर्स बाद अगें आप लोग को form flip करना पड़ेगा आप लोग को यही वाला form दो बार flip करना पड़ेगा एक बार में आप लोग ने form flip कर दिया देन चालान कर दिया तो ऐसे करके नहीं होगा आप लोग का 48 आवर्स बाद आप लोग का लिंक जैनरेट होगा फिर अगें आप लोग यह जो सीरेल नंबर आप लोग को दिया आप लोग को यहां पर लोग का टोटल टाइम दिया रहेगा दो गंडा याने की 120 मिनिट्स और मैक्सिम माक्स होगा 100 माक्स होगा क्योंकि हर एक कोश्चन आप लोग का एक एक माक्स का होगा और टोटल 100 कोश्चन होगे आप लोग का टोटल 100 कोश्चन का डिस्ट्रिबूशन है कैसे गर के डिस्ट्रिबूट किया रहेगा यह आप लोग का पहले 15 कोश्चन आप लोग का जनले लेवरेनेस से आएगा दन आप लोग का next 15 question reasoning से आएगा and उसके बाद 20 question आप लोग का quantity to aptitude जिसले हम लोग math बोलते है then उसके इंग्लिस section से आएगा 20 question then data in analysis, data interpretation and data sufficiency से 20 question आएगा then last में आप लोग कम्पूटर awareness से 10 question आएगा तो in total in some total किजी आप लोग का 100 question आएगा then mark my words friends यहाँ पर अच्छी तर से आप लोग का bold capital letter में दिया हुआ है कि there will be no negative marking इस question में कोई भी negative marking नहीं होता friends तो यहाँ पर जो 100 question है 100 के 100 ही आप attempt करके आओ ज़्यादा आप लोग का probability रहेगा पास होने का यहाँ पर क्या है friends यह question paper बहुती easy रहता है and बहुती simple basic level के आते है and यहाँ पर आप लोग को question में दिखा रहा हूँ अभी but क्या है आप लोग का यह बहुती basic and बहुती simple type का question होता है but यहाँ पर जो main चीज factor करता है वो होता है आप लोग का speed आप लोग का 100 questions आप लोग का दो घंटे के अंदर पूरा complete करना पड़ेगा and यहाँ पर क्या है friends हम लोग सूच रहे है इतना easy अगर होता है तो cut-off of course high जाएगा of course yeah friends यहाँ पर cut-off 75 के अब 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 जाता है 75 कभी भी गया नहीं उससे अब अब भी रहता है 75 minimum रहता है तो आप लोग 80 plus लेके आ सकते हो तो आप लोग का definitely selection पका रहेगा then next है friends आप लोग का यहाँ पर जो मैंने cut-off 75 friends यह आप लोग का cut-off क्यों इतना high रहता है क्योंकि आप लोग का negative marking तो है नहीं even क्या आप लोग का exam बहुत ही easy रहता है तो चलिए friends अब exam pattern क्या है और कैसे है आप लोग का previous question है सब कुछ मैं explain कर रहा हूं और उससे पहले start करने से पहले मैं आप लोग को बता दू हम लोग का WhatsApp group है वहाँ पर आप लोग join हो सकते हो 9609714558 यहां पर जितने भी वेस्ट बेंगल के अच्छे से फेकल्टीज है और यहां पर क्या आप लोग मैट्स का कोई भी question में problem आ रहा है जीके का question में problem question है आप लोग यहां पर हम लोग upload कर सकते हैं हम लोग कोई charge नहीं लेते हैं इस group में आप लोग free free में join हो सकते हो कोई हम लोग charge नहीं लेते हैं and friends यहां पर क्या है यह जो recruitment process है यह वेस्ट बेंगल का सबसे fastest recruitment process है क्योंकि friends 6 मैने के अंदर ही में छोटे भाई को job मिल गया था and यहां पर क्या है आप लोग का मान लीजे आप लोग को January में आप लोग notification निकला है form flip complete हो जाए दो मेने बाद ही एक्जाम हो जाएगा आने कि आप लोग का April में के तरह time में आप लोग का exam होगा then आप लोग का 30 marks का again उसके बाद computer के एक exam होता है then उसके 10 marks का आप लोग का interview होता है यह complete process 6 मैने के अंदर ही complete हो जाएगा आप लोग को definitely friends first August में आप लोग को salary आपके हाथों में रहेगा तो friends अगर आप लोग को जल्दी job चाहिए and easy job चाहिए तो यह recruitment process बहुत ही अच्छा है इन लोग का genuine है friends the next यह क्या है मैंने जो यह question paper upload के यह official question paper है यह क्या है अप लोग का जब उनों question लेते हैं exam लेते हैं exam के एक दिन बाद ही और लोग question paper अपने site में upload कर देते हैं यह आप लोग का series D-Series का Question Paper है इससे आप लोग का Idea रहेगा कि मेरे को कितना मिलेगा कैसे करके मैंने कौन-कौन साइटम करके है और यहां पर और एक चीज का है यह जो Question Paper है आप लोग को मिलता नहीं वो लोगी ले लेते हैं यह लो Question Paper इसलिए आप लोग को एक आइडिया करके रखना पड़ेगा हाँ मैंने कौन सा कॉस्चन ठीक किया था कौन सा ठीक मार्क नहीं किया था यह सब आइडिया रखना पड़ेगा अगर आपका आइडिया में रहेगा तो आप लोग चैनले सबसे पहला सेक्षन के है जरनल लेवनेस का 15 इसमें से इसमें सबसे ज्याइडा में इंपोर्टेंट है आप लोग करेंट इफेर से स्क्षन से आता है करेंट इफेर से अच्छी दर से अपना प्रपरिशन कीजी यह जो नर्मल जीकेज है जीके यहाँ बढ़ेगा इस history पढ़ा है तो यह definitely पढ़ा होगा तो यह सब थोड़ से easy type की आते ज्यादा tough नहीं होता friends यहाँ पर आप लोग 10 plus score कर सकते हो तो ज्यादा से ज्यादा आप लोग current affairs को focus किजिए general 11S के लिए next section आप लोगा reasoning section reasoning section किसी ने भी किया है या नहीं भी किया हो आप लोग 15 में से 15 मिल सकता है अगर आप लोगा reasoning थोड़सा भी better है यहाँ पर reasoning बहुत easy level का आता है intermediate level भी बोलूँगा तो गलत होगा difficult level नहीं है medium level नहीं है easy level का होता है अगर आप लोग का reasoning बहुत अच्छा है तो आप लोग 15 में से 15 लेके आ सकते हैं यहाँ पर अलग सा आप लोग का reasoning कोई toughest level का reasoning आप लोग को solve नहीं करना पड़ेगा the next है आप लोग का math section, math section के लिए friends मैं definitely आप लोग को recommend करूंगा rs agarwal please please पढ़िए क्योंकि यह लोग friends wscdcl के official से लोग बहुत ही आलसी होते हैं यह लोग just copy paste मार देते है rs agarwal से जितना भी question आप लोग को मिला है देखिएगा हर एक question एक-एक word आप लोग का even options भी लोग अलग सा नहीं देते हैं options भी आप लोग को copy paste मार देते हैं यह पूरा question copy paste मारते है rs agarwal book से s chanth का जो book है तो वह लोग बुक मैं आप लोग को prefer कर रहा हूँ बहुत ही easy है and यह maths section यह लोग थोड़ सा lengthy देते हैं tough नहीं देते हैं lengthy देते हैं बहुत ही easy होता है तो please friends आप लोग rs agarwal को फॉरक easy है then next है आप लोग का maths के section के बाद आप लोग का English section आते हैं English section में क्या है आप लोग one word substitution and idioms and phrases यह दो section आप लोग का अच्छी तर से आता है तो आप लोग English में भी 15 20 में से आप 15 plus marks score कर सकते हो बट यहाँ पर क्या आप लोग का English थोड़ सा अच्छा होना चाहिए किसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर 2-3 grammatical questions भी आ जाते हैं but last में आप लोग का 5 marks का एक comprehension आता है वो comprehension इतना easy होता है friends आप लोग का class 5 or 6 का student को भी अगर दे दोगे तो 5 में से 5 यह item कर देगा तो यह बहुत ही easy comprehension होता है तो आप लोग यहाँ पर item कर सकते हो the next है आप लोग का D, I, N, D, S data interpretation and data sufficiency यह section एक section है जहाँ पर आप लोग को marks उठाना है क्यों friends यह section ऐसा एक section है जहाँ पर बहुत ही easy होता है but time बहुत खाता है यह तो यही एक section है जहाँ पर आप लोग का time बचाना है and कोसिस कीजिए इस section को आप लोग पहले starting में या medium में complete कर दीजिए क्योंकि friends यह last में अगर जब करने जाते हो न तब हम लोग क्या होता है pass के pass ही छूट जाते हैं अगर एक भी question शूट गया friends यहाँ पर आप लोग का exam को pass करने का probability बहुत कम हो जाएगा तो कोसिस कीजिए आप लोग attempt ही आप लोग 100 तो करना ही पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर कोई negative नहीं है and क्या है आप लोग का यह जो 20 marks है 20 के 20 marks आप ला सकते हैं बहुत ही easy होता है बट यह बहुत ही lengthy होता है तो आप लोग कोशिस कीजिए यह वाला DI जादा से जादा प्रिपरेशन करने का मैं तो अभी question series start करूँगा ही WS3DCL के उपर फिर भी आप लोग कोशिस कीजिए कोई भी maths का question उठाके DI DS solve करना start कर दीजिए अभी से क्योंकि दो मेने बाद आप लोग का exam start होने ही वाला है पहले से आप लोग सोच के रखिए then next आप लोग का DI DS के बाद last है computer awareness computer awareness जो है आप लोग का 10 marks का होता है and यह क्या है हम लोग सोच रहे हैं कि अब होती computer है यानि कि बहुत है अंदर से कुछ भी हम लोग का programming software से पूछ लेंगे ऐसा कुछ नहीं होता है friends आप लोग का just MS Word, MS Office, MS Excel Microsoft Office का जितने भी कुछ है न PowerPoint है सब इन सब sections से आता है and बहुत ही genuine बहुत ही easy easy sections से आता है and basic basic sections से आता है अब यह basic चीजी हम लोग को नहीं पता रहता है friends इसलिए बोल रहा हूँ आप लोग को computer का basic section जो कोई भी एक book है आप लोग ज़्यादा language language में मत जाईए C, C++, S1 में मत जाईए आप लोग basic जो जितने भी आप लोग का UBA computers then कोई भी computer section होते हैं उसमें पूरा आप लोग का MS Word Office Microsoft Office के उपर पूरा book रहता है तो वह ला section आप लोग अच्छी तरह से पढ़ लीजिए तो आप लोग का अच्छी तरह से preparation हो जाएगा and friends क्या है मैं इस video के नीचे आप लोग computer के उपर 100 question best question दिया है and क्या है आप लोग को अगर solution चाहिए तो आप लोग course मेरे को comment कीजिए मैं solution upload करी दूँगा even क्या है मैं आप लोग को group में तो solution upload करता हूँ next video में मैं आप लोग को solution upload करूँगा and मेरे छोटे भाई का next week आप लोग का आ रहा है उसमें आप लोग के एक interview भी दे लूँगा कि उसने preparation कैसे किया था and within 50 days में उसने preparation को complete करके job कैसे मिल गया उसको and interview में tackle कैसे करेंगे then उसका 30 marks का जो again एक question होगा again एक आप लोग का second tier होगा उसको कैसे करके tackle करना है तो यही सब question friends मैं एक interview उसके उपर बनाऊँगा and आप लोग का जो भी questions and queries है please मेरे को comment में लिखिये लाकि मैं यह सब question मेरे भाई से पूछ सको तो तब तक के लिए friends that's all and keep learning, keep watching my YouTube channel learn for knowledge